बिस्मिल्लाहिर्मार्मार्य रहीम, असलामुलेक्व, मैं हूं मुहम्मद अब्दुल्ला शाहिद, आज हम लोग पस्ट्रियर केमिस्ट्री चैप्टर नबर बन, जो कि है बेसिक कॉंसेप्ट्स का, उसमें से डिस्कस करने जा रहे हैं, एक्जेंपल नबर 11, जो कि स्टिश् आज हम लोग उसकी एक्जेंपल जो है न, उसको करने जा रहे हैं, एक्जेंपल नबर 11 का, मैं गिवन डटा ही, वो बोलता है, वो बोलता है, क्यल्कुरेटर दी नमबर अफ ग्रैंस, और के टुए सो फोर, नमबर अफ ग्रैंस मतलब, ग्रैंस किसका यून रुता है, मैस क किसका मलूम करना है, के तो, एस ओ, पोर का मलूम करना है, एंड वाटर प्रोडूस्ट, और पानी का भी मलूम करना है, मैस ओ वाटर, वो कितना है, वो भी मलूम करना है, मैं पोर्टीन ग्रैम ऑफ के वाच, वो बोला है, मैस यह है न, वो के वाच का है, पोर्टीन ग्रैम् एकसेस ऑफ एच्ट वसफ वाटर बहुत जैदा है उसके साथ यहाट कर वाटर जाद है उसके साथ यह कर रहा है अंसों कुल पुनिर देन देन नमबर और बार्ट लालगेस नमबर ऑफ वाटर वाटर मॉली क्यों भी पूज है कि यानि कि वो हमें यह बोल रहा है कि मैस मालूम करना एक तो पॉटाशियम सल्फेड का दूसरी नंबर पर वाटर का जब 14 ग्रैंट के उएक्षिन कर रहा होगा एक्सेस अप एक्सेस सब्सक्राइब के साथ रियाइक्टर ने का कौन कौन सी चीज़े है एक है पॉटाशियम सब्सक्राइब करना है कि सब्सक्राइब करना है इसको पॉटाशियम को साथ मल्डिप्लाइब कर दो पॉटाशियम बैलंस हो गया है ऑक्सिजन देखो इधर टू और फॉर इस सिक्स हो गया है यहां पर four and one five इसको टू के साथ मल्डिप्लाइब करती है कितने हो गया है अब भी हम लोग देखें अगर, तो equation में एक ही चीज़ का mass बताया जाए प्रीविस lecture जो स्टिशिमेटरी का हम लोग देपड़ा था, वहां पे मैंने आप लोगों को बताया था, अगर reactant या product दोनों में से किसी एक चीज़ के बारे में बताया दिया जाए एक चीज़ का mass बता दिया जाए, या volume बता दिया जाए, या mode बता दिया जाए, हम लोग जो product होगा या reactant होगा जिसके नहीं बतायागे उसके बारे मलूम करें अब यह example number 11 के अंदर उसने हमें reactant का mass बताया, और पूछा कहें, दोनों product का mass पूछा है, कि compare करके relationship के साथ मलूम करें, साथ में नमबर आप molecules के पूछा, एक के साथ तीन चीज़े पूछी है, तो मलूम करेंगे, हाँ जी इंशाल्ला, सुनों करते हैं, इसमें सबसे पहले मलूम करते हैं, क्योंकि equation के अंदर में हमें उसकी molar concentration का बता है, तो mole-mole compare करके हमारे लिए मलूम करता है, इसमें से पहले molar concentration ही नहीं, तो इसमें 14 gram है, तो हम लोग सबसे पहले मलूम करेंगे number of moles इसके potassium hydroxide, वो कैसे होंगे, given mass over molar mass, तो given mass, कितना है, 14 gram, molar mass कितना होगा, molar mass मलूम करना है हम लोगों को नेक के, O, X का, तो potassium का कितना होता है, 38, plus oxygen का 16, AK की है, plus hydrogen का 1, 38, 39, यहां, शोरी, 39 होता है, potassium का 39, 16 and 1, इनको total करना है हम दो, तो यह बन जोएगा 56, 14 gram divided by 56 grams per mole, अब यह जो gram है, यह gram के साथ कट जाए है, mole नीचे minus का था, तो उपर जाएगा, plus का हो जाएगा, mole, 14 को divide करते है, 56 का साथ, 0.25, 0.25 moles of KOH will be there in 14 gram of KOH, यादि अगर हम लोग 14 gram 14 gram KOH लेंगे, तो इसमें 0.25 moles है, वो KOH के हो जोड़, अब हम लोग ने क्या करना है, relationship मलूम करना है, तो relationship, जैसे हम लोग ratio form में नहीं तो लिखते हैं, वैसे हम लोग ने relationship मलूम करना है, तो पहले हम लोग लिखेंगे, क्या मलूम करना है लगे हैं, हम लोग mass जैसे हैं, वो मलूम करना हैं, K2SO4, पहले ये वलाई करते हैं, तो इसके लिए relationships किस साथ चलेंगे, relationship में हमें value किस की पता है, हमें molar concentration किस की पता है, प्राशे माई रोक सब, जिसकी पता है, उसको हम लोग लिखेंगे, left side, जिसकी मालूम करनी है, उसको हम लोग लिखेंगे, right side, मालूम किस की करनी है, K2SO4, दरिखना हमें, ratio, अब यह हम लोग देखें, equation, balanced chemical equation देखें, क्योर्च के कितने moles इस्तमाल हो रहे हैं, 2, potassium sulfate के कितने परवाएं, 1, यानि कि if we have 2 moles of QH, we will have 1 mole of K2SO4, यानि कि अगर 2 mole QH के होगे, तो एक mole K2SO4 का बने, फिर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे, अगर इसके 1 mole हो तो इसके कितने हो, 1 में करवाट करना है, तो 1 में करवाट करने के लिए, इसको 2 by 2 करनेगे, इसको भी 1 by 2 करनेगे, तो क्या होगा, अगर इसका 1 mole होगे, तो इसका 1 half mole होगा, ताटा mole होगा, लेकर हर पास potassium होटक साट के कितने moles है, 0.25, तो इसी 0.25 को दोनों साटों पे मल्टिप्राइगा, 0.25 मल्टिप्राइगा, 0.25, तो यह अगर 0.25 इस साट पे, 0.25, यह अगर हमारे पास 2 mole थे के वाच के, तो 1 mole के वाच का था, एक mole के वाच का था, तो अधा mole था, 0.25 mole है तो इसके, 0.125 mole था, अब हम लोगरे मलूं कर लेना है mass, वो कैसे, एक फार्मूला हम लोगरे पड़ा है, तो इसके साट करके निकलना है, moles के साथ, हम लोग क्या करेंगे, moles के value का हमें बता दिया है, mole mass, k2so4 का हमें पता है, यह वाला mass नहीं पता हुपरों करते हैं, अगर वो हमें पूछ था, कि number of moles k2so4 के बता दें, तो हम लोग यहां तक यह लिखे देते हैं, k2so4 के moles, जो रहना है, 1.25 moles, आपको सिर्फ पूछा है, mass, तो mass हम भी इस एक्वेशन के साथ रिखा लेगे, वो कैसे करेंगे, इसको एइस सार पर रख लें, mass को, mass of k2so4, will be equal to number of moles multiply by molar mass, number of moles कितने हैं, 0.125, multiply by molar mass कितना है, है क्या, k2so4, potassium का 39 into 2, sulfur का 32 into 1, oxygen का 16 into 4 आएगा बिटा, इन सभी को अपस में plus कर लेंगे, तो यह बन जाएगा, 174, यहां के हम लोग मुटिपाई कर देंगे, 174 टिसका, 174 के साथ जब multiply किया, तो यहां लेगे, 21.75 ग्रैम्स, 21.75 यानि क्या है, अगर हम लोग 14 ग्रैम के ओएच ले रहे हैं, एक्स्ट्रा एस्ट्रा एस्ट्रेसर पोर के साथ, तो हम्हारे पास 21.75 ग्रैम्स जो होगा, पॉटाश्यम सर्पेड प्रड्यूस ओ, ठीक है बटा, यह चीज हम लोग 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 लेट, वाटर का, तो उसके लिए क्या गरेंगे, उसके लिए तिरसे कमपेरिजन करें, कमपेरिजन में पता किसका है हमें, मोल्स की वैल्यू का, पॉटाश्यम संफेड का, उसको लेट साइड के, जिसके बलूम करने हैं, उसको राइट साइड, पॉटाश्यम हाईड़ोकसाड के कितने मोल्स इस्तिमार हो रहे हैं, टू मॉल्स, वाटर के कितने बन रहे हैं, टू मोल्स, यहां पे देखते है, हमारे पस के बाइच के कितने मोल्स है, 0.25 मोल्स इसको दोनों से एड़ों पर Funtiply कर देंगे, 0.25 मोल के बाइच के तो 0.25 मोल्स ही वाटर ते, यानि क्या हुआ, अगर हमारे पास 2 मोल के बाइच के थे, 2 भी वाटर के बन रहे थे, 0.25 तो 0.25 अब मस्मलूम कर ले मस्प इसी तरी के जए वो कैसे आगा विटा आएगा नम्बर अफ मो तब फिर मस्प बञूम कर लिए मोल अफ मस्प लेंगे मस्प अब aquestरणी वो गाएगा नम्बर अफ मो Ó Eli मॉल इस दू mash जिरो पॉइंट टूफाइट मॉलर मैस वाटर का कितना होता है है एज टू ओ हीड्रोजन का 1 इंटू 2 ऑक्सिजन का 16 टोटल कितना बन जाएगा 18 ग्रैम्स पर मोर 18 मॉल्टिप्लाई कर देंगे एटीन को 0.25 के साथ मुल्टिप्लाई कर दिया बेटा हम लोगा ने फिल बहिए 4.5 ग्रैंस यह मैस किसका है बेटा यह वाटर का मैस आ गया यह हम लोग ने मैस मुलूम किया था के टूए सब्सक्राइब वाटर का मैस भी हो गया अब क्या मलूम करना है नंबर आफ वाटर मालिक्यूल्स तो भी मलूम कर लेते हैं वालियूम करने गारहे नंबर आफ वाडर वालिक्यूल्स तो थो आध वालिक वालोम करने का फार्मुला क्या होगा N multiply by N नमर अब मोस multiply by एकवो गैट्रोस नमर नमर अब मोस कितने है वाटर के 0.25 एकवो गैट्रोस नमर की वैल्यू 6.02 multiply by 10 पावर 23 multiply कर लो पेटा कब multiply करेंगे तो यह आदेंगा 1.50 1.5 multiply by 10 की पावर 23 molecules of water वाटर विल भी देर means क्या है वो जो मैंने प्रीविस लेक्षर स्टिजियो मेर्ट्री वाले में आप रोंग बताया है क्या बताया था कि अगर reactant की एक जीज़ दे हुई है compare करके product की बाकि सारी सीज़े मरूम कर से तो reactant का सिरफ match दिया था product का match भी बलूम कर लिया product के माली की उस भी इसी द्रीकेस अगर वो पूच्छा आप पोटाशी में क्या है